आज मैं आपके साथ एक ऐसा स्टॉक डिस्कस करने वाला हूं जिसका आज के दिन प्राइस चल रहा है बीस रुपया और आने वाले तीन महीने में इसी स्टॉक का बीस रुपए का प्राइस बढ़ते बढ़ते सौ रुपए का टारगेट आपको दिया जा रहा है और बताया जा रहा है। सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूं कि इस स्टॉक के बारे में मुझे पता कैसे चला। देखिए, आज क्या हुआ, सुबह सुबह मेरा YouTube प्रीमियम खत्म हो गया। जैसे YouTube प्रीमियम खत्म हुआ मुझे एड्स दिखने स्टार्ट हुए और सबसे पहला एड जो मुझे दिखा वो इसी स्टॉक के बारे में दिखा। जो उस एड में बताया जा रहा था वो था काफी इंटरेस्टिंग। सबसे पहले बताया गया कि एक ऐसा स्टॉक है जिसमें 90% की होल्डिंग है प्रमोटर्स की। प्रमोटर्स चाहते हैं कि ये स्टॉक प्राइस बढ़े, आने वाले समय में इसे बड़े ऑर्डर मिलने वाले हैं और भी बहुत बड़े-बड़े क्लेम्स किए गए। मोर देन दैट, ऑथेंटिसिटी को बढ़ाने के लिए काफी सारे बड़े-बड़े मीडिया हाउसेस के आर्टिकल दिखाए गए जहां पे भी सेम बात बोली जा रही है और आपको कम्युनिकेट करी जा रही है कि बीस रुपए का स्टॉक का पोटेंशियल है। ये नहीं बोला जा रहा कि टारगेट है, क्योंकि टारगेट का बोलते ही वो तो गलत बात हो गई। पोटेंशियल है कि ये सौ रुपए तक पहुंच जाए अगले तीन महीनों में। तो मैंने सोचा क्यों ना उसी स्टॉक के बारे में डिस्कस किया जाए और आपको बताया जाए क्या है इस कंप्लीट स्टॉक के पीछे की स्टोरी और किस तरीके से यहां पे आपको मैनिपुलेट किया जाता है, डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहले वहां पे बोला गया है कि 90% प्रमोटर की होल्डिंग है। मैंने कहा ठीक है, चेक कर लेते हैं। प्रमोटर की होल्डिंग चेक करी तो पता चला 90% प्रमोटर की होल्डिंग है, पर सितंबर 2023 में आज के दिन प्रमोटर ऑलरेडी अपना 11% का स्टेक बेच चुका है और 79% पे अपनी होल्डिंग ला चुका है और ये सारा का सारा स्टेक परचेस किया गया है इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स की तरफ से, क्योंकि ऑब्वियसली एड दिखा दिखा के आप तक इस बात को पहुंचा दिया गया है कि कितना बड़ा मल्टी बैगर होने वाला है। ये हुई पहला पॉइंट। नेक्स्ट वहां पे बोला जा रहा था कि इस कंपनी की इस साल में 200 करोड़ की सेल पहुंच गई जो पिछले साल से डबल हो गई है। मैंने कहा क्या ये सही कह रहे हैं, चेकआउट करते हैं। पता चला कि हाँ यार, लास्ट ईयर 100 करोड़ की सेल थी और इस साल 200 करोड़ पे पहुंच गई है। पर ये वीडियो वाले ये बताना भूल गए कि इसी कंपनी की सेल्स 2018-2017 में 700 करोड़ की हुआ करती थी और 700 करोड़ से सबसे पहले रिड्यूस हुई 12 करोड़ पे और फिर इन्होंने इंक्रीज दिखाया 200 करोड़ का। फिर साथ ही मैंने सोचा चलो प्रॉफिट भी देख लेते हैं कितना बनाती है। तो 200 करोड़ में प्रॉफिट है मात्र 5 करोड़ का। 2017-18 में बात करोगे तो उस समय 18-19 करोड़ का प्रॉफिट चलता था, पर 2020 में 27 करोड़ का लॉस था। नेक्स्ट ईयर 57 करोड़ का लॉस था। 2022 में आपको प्रॉफिट मिला 1 करोड़ का। 2023 में आपको 7 करोड़ का प्रॉफिट दिखा। अगर आप प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखोगे तो वहां पे आपको रफली 9 करोड़ का फिगर देखने को मिलेगा। पर यहां पे मेजॉरिटी प्रॉफिट 2022 और 2023 में था, जस्ट बिकॉज कुछ अदर इनकम में इन्होंने अपने ट्रांजैक्शन वाइज प्रॉफिट दिखाया था जो एडिशनल प्रॉफिट हो जाता है। मतलब कंपनी के एक्चुअल ऑपरेटिंग मार्जिन की बात करोगे तो सिर्फ 2% का है। मोर देन दैट 2% का होने के बावजूद भी अचानक से कुछ ना कुछ अदर इनकम के रूप में आपको दिखा दिया जाता है। फिर मैंने कहा चल ठीक है, 2-5 करोड़ का प्रॉफिट है, देख लेते हैं भैया कैश फ्लो क्या चल रहा है। कैश फ्लो आप चेकआउट करोगे 2023, 2022, 2021, जीरो कैश फ्लो। इस साल सिर्फ एक करोड़ का कैश फ्लो, मतलब प्रॉफिट चाहे कंपनी कितना भी दिखा दे, एक्चुअल कैश उसके हाथ में कुछ आ ही नहीं रहा है, डेटा आपके सामने। फिर मैंने देखा कि चल कंपनी का रेटिंग को चेकआउट करते हैं कि कंपनी की क्या रेटिंग है। कंपनी की रेटिंग एजेंसी का डेटा चेकआउट करा तो वहां पे उन्हें डी रेटिंग दे रखी है। डी रेटिंग क्यों दे रखी है? क्योंकि कंपनी ने अपना डेटा प्रोवाइड किया ही नहीं रेटिंग एजेंसी को। रेटिंग एजेंसी को डी रेटिंग मिलना मतलब कंपनी कभी भी जाके डेट लेगी तो उस डेट को देने के लिए कंपनी को डेट देना बहुत रिस्की है। इसकी वजह से कोई भी उन्हें अच्छी रेट पे डेट देगा ही नहीं। और अगर आप इस कंपनी को डेट दे रहे हो, आप अपनी जिम्मेदारी पे दीजिएगा, इस कंपनी का कोई भरोसा नहीं है। ऐसा ये क्रेडिट एजेंसी बोलने की कोशिश कर रही है। ये सेम रेटिंग इसे सारी की सारी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी से मिल चुकी थी। नेक्स्ट मैंने कहा कि यार चल, अगर 200 करोड़ का सेल्स कर रही है कंपनी तो देखे तो सही किनको माल बेच रही है। पता चला टोटल जिन्हें ये माल बेच रही है वो सिर्फ है पांच कस्टमर। उसमें से भी जो नंबर वन कस्टमर है उससे ये माल बेच रही है 58.37% का। मतलब अगर एक कस्टमर बोल दे कि जा भैया मैं तेरे साथ काम नहीं कर रहा, ये कंपनी हो जाएगी एकदम खत्म और नील बट्टा सन्नाटा हो चुका है इस कंपनी का मामला। इतने सारे लूपहोल्स होने के बावजूद भी आपको एक पेड एड दिखा के बताया जा रहा है कि किस तरीके से इस स्टॉक को एक मल्टीबैगर होने वाला है। क्या हो सकता है इंटेंशन, आप मुझसे ज्यादा जानते हैं। हमने कहा चल कोई बात नहीं, एक बार टेक्निकली भी चेकआउट कर लेते हैं कैसा बोल रहा है स्टॉक और क्या बोल रहा है। स्टॉक ये बोल रहा है कि रैंडमली स्टॉक में कभी भी वॉल्यूम्स आ जाते हैं जिसकी वजह से ये स्टॉक बढ़ जाता है, प्रोबेबली बिकॉज एड देखते हैं लोग या कुछ भी सप्लाई या कुछ भी ड्रामा आपको दिखाना होता है और फिर वापस से खत्म हो जाता है। अगर आप इसका टेक्निकल्स देखोगे तो टेक्निकल्स में ये जो आपको रैंडम अप मूव और रैंडम डाउन मूव मिल रहा है, ये कंप्लीट सिग्नल कर रहा है ऑपरेटर गेम का। मतलब कोई ऑपरेटर है जो इस कंप्लीट स्टॉक को ऑपरेट कर रहा है। जैसे स्टॉक में कोई न्यूज आती है ये अपना माल बेच के वहां पे निकलने की कोशिश कर रहा है और आप सभी को स्टॉक चिपकाने की कोशिश कर रहा है। ये पिक्चर हमें समझ आ रही है कंप्लीट वीडियो एनालिसिस करने के बाद में। देखिए ऐसी कंपनी में तो आप इन्वेस्ट नहीं करेंगे, पर अगर आप प्रॉपरली mutual fund प्लान करना चाहते हैं खुद के लिए और हमारी टीम का सपोर्ट चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट पे आपको लिंक मिल जाएगा, फॉर्म भर दीजिएगा, हमारी टीम आपसे कनेक्ट कर लेगी। फाइनली ये वीडियोस के पीछे का इंटेंशन क्या होता है और किस तरीके से सर्कुलेट किया जाता है और एक नया स्कैम हो चुका है वो मैं आपको बता देता हूं। अभी क्या हुआ है, आज के दिन सोशल मीडिया एक बड़ा प्लेटफॉर्म बन चुका है। इन कंपनीज को ये रियलाइज हो चुका है, जब भी प्रमोटर को ऐसी चिट्टर पिट्टर कंपनीज होती है, मैं कंपनी का नाम इस वीडियो में बताऊंगा ही नहीं, मेरी टीम से मैं बोल दूंगा हर जगह कंपनी का नाम ब्लर कर दे, वरना ऐसा नहीं हो कि आपको लगे कि मैं किसी कंपनी को टारगेट कर रहा हूं, मुझे टारगेट करने का कोई रीजन नहीं है। आप इस सेम कंपनी का अगर आपको हिंट लग गया वरना आप चेकआउट करोगे, मिलियंस में व्यूज मिल रहे हैं ऐसे चैनल्स को जिसमें एक्चुअली पांच हजार दस हजार सब्सक्राइबर्स है, मतलब सारे पेड एड्स है। पेड एड चला के आपको किसी भी कंपनी का नाम पहुंचाया जाता है। आप उस कंपनी में देखते हो, आपको लगता है यार एक का पांच हो जाएगा, तीन महीने में गया भी तो क्या हुआ, बीस रुपए गया, चल डाल देते हैं। आप डालते हो और आप अकेले नहीं डालते, आपके ऐसे हजारों लोग डालते हैं। हजारों लोगों के डालने की वजह से, हजारों लाखों लोग के ट्रैप होने की वजह से स्टॉक का प्राइस बढ़ता है। जब बढ़ता है प्रमोटर अपना माल बेच के निकल लेता है और किसी को पता भी नहीं चलता। सेल्स के फिगर मैनिपुलेट करके दिखाए जाते हैं या फिर किस तरीके से दिखाए जाते हैं वो आप खुद डिसाइड कर सकते हो।
बहुत ही कंसंट्रेटेड बिजनेस है। अब ये जो जिनसे बिजनेस कर रही है वो भी इनकी कोई रिलेटेड पार्टी है या नहीं है, वो अगर हम आगे स्टडी करेंगे तो पता चलेगा कि पता चले कि जिनको ये माल बेच रहे हैं वो भी घूम फिर के इनकी कोई रिलेटेड पार्टी ही है। ऐसी कंपनीज और ऐसे पेड वीडियोस, अगर कोई वीडियो आपको पैसे लगा के पहुंचाया गया है, आप सोच के देखो, अगर पैसे लगाया मैंने किसी एक नाम को आप तक पहुंचाने के लिए, मैं उस नाम से कितने पैसे कमाऊंगा। यहां पे मैं होता है उस कंपनी के प्रोबेबली प्रमोटर्स। आप सभी समझदार है, इंपॉर्टेंट और एजुकेशनल वीडियो है तो दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Happy learning and I will see you very soon. Demat account नहीं है, प्रॉपरली खुद स्टडी करके इन्वेस्ट करने के लिए तो डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कर लीजिएगा, आपको लिंक फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करने का मिल जाएगा।